कार्यकर्ता संवाद यात्रा पर तेजस्वी यादव आज यानी कि 16 अक्टूबर से फिर से निकलने वाले हैं और मकसद तो सबको पता ही है कि तेजस्वी यादव क्यों आज से कार्यकर्ता संवाद कार्यक्रम के लिए निकल रहे हैं। इससे पहले पहले फेज की यात्रा समाप्त हो चुकी है और उस फेज में 41 विधानसभा सीटों को तेजस्वी यादव ने कवर किया है। मिथिलांचल से तेजस्वी यादव ने शुरुआत की थी और तेजस्वी यादव की वो यात्रा कितनी सफल रही ये हम सब जानते हैं। अपने कार्यकर्ताओं से बंद कमरे में बात करना तेजस्वी यादव को जरूर काम आएगा, ये हम बार-बार इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि सबको पता है कि अगर कोई पार्टी का नींव रख सकता है तो वो कार्यकर्ता है। महिलाओं को पहले रो में सीट देते हैं तेजस्वी यादव और जो नीतीश कुमार की चुप्पा वोटर महिलाएं कहलाती थी, अब तेजस्वी यादव उन पर भी अपना पैनी नजर जमाए हुए हैं। मिला जुलाकर उनके पूरे यात्रा का गणित आपको अभी हम समझाएंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए। मेरा नाम प्रशांत राय है और आप Janta Junction देख रहे हैं। ये वीडियो रोडवेज ऐप के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार की एक ऐसी टैक्सी की कंपनी है जो आपको आधे किराए में पूरा बिहार घूमने का मौका देती है। आपको पटना एयरपोर्ट से बिहार के किसी भी गांव में जाना हो या बिहार के किसी भी गांव से पटना आना हो, आपको प्ले स्टोर पर जाना है, रोडवेज का ऐप डाउनलोड करना है, अपना राइड वहां पर जाकर शेड्यूल करना है और आधे किराए में आप पूरा बिहार घूम सकते हैं। अब लौटते हैं तेजस्वी यादव की यात्रा पर। तेजस्वी यादव का सबसे पहला और सबसे बड़ा जो मकसद है इस यात्रा का, वो ये है कि अपने कार्यकर्ताओं में कैसे जोश भरना है। तेजस्वी यादव अपने कार्यकर्ताओं को घूम घूम कर बता रहे हैं कि देखिए, सत्ता में आना है तो हम लोगों को एकदम अपना 100% पार्टी को देना होगा। और तेजस्वी यादव अपने कार्यकर्ताओं को अपने 17 महीने के कार्यकाल का विश्लेषण कर रहे हैं, उनको ये समझा रहे हैं कि देखो बाबू, हमने जो 17 महीना में किया है वो जाकर लोगों को बताओ, लोगों को ये समझाओ कि हमारे पार्टी के नेता ने हमारे लिए क्या किया है, और तब लोगों को समझ में आएगा कि नीतीश कुमार ने कैसे बिहार को ठगा है और महागठबंधन की सरकार ने कैसे बिहार के लिए बढ़िया बढ़िया काम किया है। हम आपको कार्यकर्ता संवाद यात्रा के डे वन से बोल रहे हैं, तेजस्वी यादव जो कर रहे हैं वो वाकई में इफेक्टिव इसीलिए है क्योंकि तेजस्वी सीधा लोगों के पास जा रहे हैं, अपने लोगों के पास, और वो लोग जो आरजेडी का दरी बिछाते हैं, आरजेडी का झंडा लेकर दौड़ते हैं, आरजेडी के लिए कुछ भी करने को तैयार रहते हैं, वही अगर तेजस्वी यादव का साथ 2025 के विधानसभा चुनाव में सही रूप से दे दे, तब तेजस्वी यादव को चुनाव जीतने से कोई नहीं रोक सकता है और ये बात सबको पता है। तेजस्वी यादव अब सेकेंड फेज का यात्रा आज से शुरू करेंगे। आप देखे हैं कई ऐसा वीडियो वायरल होता है, तेजस्वी यादव ने यात्रा के दौरान ही कार्यक्रम संवाद यात्रा जो पहले फेज का चल रहा था उसके दौरान ही स्मार्ट मीटर पर मुद्दा बनाया उन्होंने, क्योंकि लोगों से उनको ऑन द स्पॉट फीडबैक मिलता है। इस यात्रा के दौरान लोग सीधा उनको बता पाते हैं कि उनको किस बात से कष्ट है। तेजस्वी यादव ने 200 यूनिट फ्री बिजली का बात भी कार्यक्रम के पहले फेज में कहा था। उसके अलावा तेजस्वी यादव ने कहा कि हम आपको 5 किलो के बजाय 10 किलो अनाज देंगे। उन्होंने कहा कि गैस सिलेंडर हम बिहार में 500 रुपए का कर देंगे सब्सिडी लगा के। और ये तमाम चीजें बिहार के उन तमाम लोगों के जहन में बैठ रही हैं जो नीतीश कुमार से परेशान है या जिनको लगता है कि एनडीए की सरकार बिहार को ठीक से नहीं चला रही है। तेजस्वी यादव अब सेकेंड फेज की यात्रा पर भी इसी बात पर फोकस करेंगे कि कैसे भी अपने कार्यकर्ताओं के अंदर एक अलग जोश जगाया जाए, उनको ये समझाया जाए कि आप अगर वाकई में जमीन पर ठीक तरीके से लग जाएंगे तब आरजेडी का सरकार बनने से कोई नहीं रोक सकता है। और ये तमाम बातें तेजस्वी यादव अब जाकर लोगों के बीच में कहेंगे। कार्यकर्ताओं से मिलना, कार्यकर्ताओं को ढांढस बनाना, कार्यकर्ताओं को ये समझाना कि आप सबसे ऊपर हैं, ये उन तमाम नेताओं का काम है जो नेता चाहते हैं कि हम भविष्य में अच्छा करें। और राष्ट्रीय जनता दल तेजस्वी यादव इस बात पर लग गए हैं कि कैसे भी 2025 का जो चुनाव है उसको हमको क्रैक करना है। और हम बार-बार कहते हैं कि ये डू और डाई का मुकाबला है तेजस्वी यादव के लिए। तेजस्वी यादव अगर इस बार सीएम नहीं बनते हैं तो बाद में उनके सीएम बनने का रास्ता मुश्किल नहीं, नामुमकिन के करीब करीब चला जाएगा। इसीलिए तेजस्वी यादव इस बात को समझते हुए एड़ी से लेकर चोटी तक का जोर लगाए हुए हैं। इधर प्रशांत किशोर हल्ला बोल रहे हैं, जदयू और भाजपा तो तेजस्वी यादव के पीछे पड़ी हुई है, लेकिन तेजस्वी अपने मोटिव से नहीं हट रहे हैं। उनको पता है कि उनको क्या करना है और उनको यह भी पता है कि अगर इसको हम कर दिए तो सीएम की कुर्सी कोई ज्यादा दूर की बात नहीं है। बाकी इस पर आपका क्या विचार है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत है, बहुत बहुत धन्यवाद।